सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे इस चैनल super nerd में। तो black panther wakanda forever अब अपनी रिलीज़ की काफ़ी ज़्यादा करीब आ चुकी है और इसके ट्रेलर को देख के तो हमें ये पता चल ही चुका है कि इस मूवी के अंदर हमें प्रोबेबली यही देखा जाएगा कि black panther यानी कि टचाला की मौत हो चुकी है एंड मोस्ट प्रोबेबली शूरी या black panther के मेंटल को संभालेगी। बट अगर कॉमिक्स के पेजों को देखा जाए तो वहाँ हमें ऐसे काफ़ी सारे black panther के अल्टरनेटिव वर्जन्स भी देखने को मिले हैं जो डिफरेंट यूनिवर्सेस से बिलोंग करते हैं और इसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि इनमें से कोई वर्जन आगे चल के हमें एमसीयू में भी देखने को मिल जाए, कज मल्टीवर्स तो अब एमसीयू में भी पॉसिबल है। तो अगर देखा जाए तो आज की इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं top ten alternate versions of Black Panther के बारे में। सो ये वीडियो सच में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। So without wasting any more time चलिए शुरू कर लेते हैं आज के इस अमेजिंग वीडियो को। Number ten, Black Panther one million BC. अब अगर देखा जाए तो ये black panther मार्वल यूनिवर्स का सबसे पहला black panther निकल के आता है जिसने वाइब्रेनियम के सीक्रेट्स को अनलॉक किया था और आगे चल के वो उसे अपने एडवांटेज में यूज़ करते हुए हमें नजर आता है। एंड बेसिकली वो सबसे पहला वॉरियर था वकांडियन ट्राइब का। जहां अगर देखा जाए तो आगे चल के Black Panther one million BC हमें स्टोन एज एवेंजर्स का पार्ट बनते हुए भी नजर आता है, जिस एवेंजर्स के रोस्टर के अंदर हमें ओडिन जैसे कैरेक्टर्स भी देखने को मिले थे। साथ ही साथ black panther का ये वर्जन एक्चुअली में म्योनिर के लिए वर्ती भी हमें देखने को मिला था, which makes him the first person in Marvel history beside Odin जो ये चीज़ कर सकता था कि वो म्योनिर को बिल्ड कर सकता है। साथ ही साथ black panther के इस वर्जन ने एवेंजर्स का साथ भी दिया था, स्टोन एज एवेंजर्स का साथ भी दिया था एक सेलेस्टियल से फाइट करने में। नंबर नाइन, किंग। अब अगर देखा जाए तो black panther का ये वर्जन बिलोंग करता है अर्थ 18136 से, जो एक super hero group the Exile के मेंबर के तौर पे भी हमें देखने को मिला है, जो बेसिकली यूनिवर्स के अक्रॉस ट्रैवल करते हैं। अब अगर देखा जाए तो किंग के पास भी हमारे मेन यूनिवर्स के black panther जैसी सिमिलर एबिलिटीज़ हमें देखने को मिली थी, बट ये बिलोंग करता था ओल्ड वेस्ट से और ये हमें गन स्लिंगर के तौर पर देखने को मिला था, जो बेसिकली वाइब्रेनियम के बने बुलेट्स यूज़ करता था अपने एनिमीज़ के अगेंस्ट, जो चीज़ किंग को black panther का एक काफ़ी कूल अल्टरनेटिव वर्जन बना देती है। नंबर एट, कोल टाइगर। अब कोल टाइगर हमें एक अल्टरनेट टाइमलाइन से बिलोंग करने वाले black panther वर्जन के तौर पे देखने को मिला है, जो एक्चुअली में हमारे ओरिजिनल black panther यानी कि टचाला का बेटा निकल के आता है। बेसिकली अगर देखा जाए तो कॉमिक्स में ये हमें बताया गया है कि कोल टाइगर एक्चुअल में अपने फादर के कंपैरिजन में हमें कहीं ज़्यादा एजाइल देखने को मिला था और एक काफ़ी ज़्यादा स्किल्ड वॉरियर था, just like his father. And eventually जो चीज़ कोल टाइगर को काफ़ी ज़्यादा स्पेशल बनाती है वो ये है कि बेसिकली कोल टाइगर खुद को एक पैंथर और ह्यूमन के हाइब्रिड में ट्रांसफॉर्म कर सकता था, जिसके बाद वो अपनी black panther एबिलिटीज़ यूज़ कर सकता था, जो चीज़ कोल टाइगर को एक काफ़ी इंटरेस्टिंग कैरेक्टर बना देती है। आगे चल के ये हमारे मेन टाइमलाइन वाले black panther के साथ भी क्रॉसओवर करते हुए हमें कॉमिक्स में नजर आ चुका है। Number seven, Kevin Cole. So Kevin Cole actually में न्यूयॉर्क सिटी का एक पुलिस ऑफिसर रहता है, जिसने शॉर्ट टाइम के लिए ही सही लेकिन black panther का मैंटल लिया था, जहां एक बार उसे एविडेंस लॉकर के अंदर black panther का सूट मिलता है और आगे चल के केविन खुद को एक विजिलेंटे में कन्वर्ट करता है, जहां इवेंचुअली केविन कोल जो है हमारे मेन black panther जितना पावरफुल या स्ट्रॉन्ग तो नहीं था, बट एक शॉर्ट टाइम के लिए सही लेकिन ये हमें black panther के तौर पर देखने को मिला था, जो एक विजिलेंटे की तरह वर्क करता था, जैसे कि मैंने बताया। आगे चल के इसे किलमोंगर से हार्टशेप हर्ब का एक सिंथेटिक वर्जन भी मिलता है जिसे ये कंज्यूम करता है एंड then इसके पास black panther लाइक एबिलिटीज़ भी हमें मिलती हुई नजर आई थी।
Number six, ultimate Black Panther. अब तुम तो गेस कर ही सकते हो कि black panther का ये वर्जन बिलोंग करता है मार्वल के अल्टीमेट यूनिवर्स से, जहां इस यूनिवर्स का टचाला एक्चुअली में वकांडा के किंग बनने का जो ट्रायल रहता है उसे पास नहीं कर पाता है और काफ़ी ज़्यादा फेटल इंजरीज भी वो रिसीव करता है, जिसके बाद होता यही है कि वेपन एक्स प्रोग्राम वाले उसे टेक इन कर लेते हैं। वेपन एक्स के बारे में अगर तुम्हें पता है तो ये वही ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने वुल्वरीन को क्रिएट किया था। देन होता यही है कि एज ए रिजल्ट टचाला को जो है आर्टिफिशियल क्लॉज मिलते हैं और कुछ अदर इन्हेंसमेंट भी मिलता है, जिसके बाद आगे चल के वो black panther का जो है टाइटल रिसीव करता है। अब अल्टीमेट यूनिवर्स का black panther हमें अब हमारे मेन यूनिवर्स जितने black panther जितना पावरफुल तो देखने को नहीं मिला था, बट ये काफ़ी कूल अल्टरनेटिव निकल के आता है। नंबर फाइव, नगोजी। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो नगोजी हमें एक एथलीट के तौर पे देखने को मिली है जिसके साथ एक एक्सीडेंट होता है, जिसके बाद वो अपनी चलने की एबिलिटी खो देती है एंड इवेंचुअली व्हील चेयर पे आ जाती है। Later on accidentally she stumble upon a fight जहाँ पे टचाला एक वेनम सिम्बायोट के लिए भिड़ रहा होता है, बट होता यही है कि उस फाइट के दौरान जो सिम्बायोट रहता है वो नगोजी के साथ अटैच हो जाता है, जिसके बाद नगोजी को उसकी वॉकिंग एबिलिटी तो वापस मिल ही जाती है, लेकिन साथ ही साथ अब वो एक काफ़ी पावरफुल बीइंग भी बन चुकी थी क्योंकि वो अब एक सिम्बायोट की होस्ट थी। आगे चल के उसे black panther का मेंटल भी मिलता है, जो चीज़ नगोजी को काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बना देता है क्योंकि उसके पास black panther और वेनम सिम्बायोट दोनों की एबिलिटीज़ मौजूद थी, जो चीज़ नगोजी को कह सकते हो कि black panther का एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल अल्टरनेट वर्जन बना देता है। नंबर फोर, स्पाइडर टचाला। अब इसके नाम से तुम्हें पता चल गया होगा कि इसकी एबिलिटी किस तरह की होगी। अब अगर देखा जाए तो सीक्रेट वॉर्स के दौरान हमें कुछ ऐसे अनसीन रियलिटीज़ के बारे में और टाइमलाइंस के बारे में पता चला जो मार्वल यूनिवर्स में मौजूद थे, जो what if से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर निकल के आते हैं, जहाँ काफ़ी सारी मेजर स्टोरीज थोड़ी सी डिफरेंटली प्ले आउट होती हैं। और उन्हीं में से एक अल्टरनेट यूनिवर्स के अंदर बेसिकली होता यही है कि जो काफ़ी सारे वहाँ के कैरेक्टर्स होते हैं वो म्यूटेटेड हो जाते हैं स्पाइडर लाइक एबिलिटीज़ की वजह से, एंड इवेंचुअली इसी वजह से वहाँ हमें मिलता है स्पाइडर टचाला, जो बेसिकली black panther का एक ऐसा वर्जन रहता है जिसके पास सिक्स आर्म्स रहते हैं और उसके पास स्पाइडरमैन जैसी एबिलिटीज़ तो रहती ही हैं, साथ ही साथ क्योंकि वो black panther भी रहता है तो उसके पास black panther और स्पाइडरमैन की कंबाइन एबिलिटीज़ हमें देखने को मिली हैं। Number three, vibranium man. अब बेसिकली इस वर्जन की स्टोरी कुछ इस तरीके की होती है कि एक डिफरेंट टाइमलाइन के अंदर किलमॉन्गर एसगार्डियन डिस्ट्रॉयर आर्मर को हासिल कर लेता है और वकांडा को पूरे तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता है। बट वकांडा के डिस्ट्रॉय होने से पहले टचाला को सेफली कह सकते हो कि एक वाइब्रेनियम कैप्सूल के थ्रू वकांडा से बाहर भेज दिया जाता है, जो चीज़ black panther के इस वर्जन की स्टोरी को कह सकते हो कि थोड़ा थोड़ा सुपरमैन के ओरिजिन से सिमिलर बनाती है, जहां आगे चल के ही टचाला वाइब्रेनियम मैन का टाइटल लेता है, जहां वो वाइब्रेनियम की सभी एबिलिटीज़ को इन्हेंस करता है और एक सुपर सूट भी क्रिएट करते हुए हमें नजर आता है, जिसके पास कह सकते हो कि हमारे मेन यूनिवर्स के काउंटर पार्ट जैसी सिमिलर एबिलिटीज़ होती हैं, बट वो अपने सुपर सूट को काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट चीज़ों में भी यूज़ करते हुए हमें नजर आता है। एंड इवेंचुअली आगे चल के बेसिकली वाइब्रेनियम मैन कह सकते हो कि इस यूनिवर्स के एवेंजर्स के साथ टीम अप भी करता है और आगे चल के किंग किलमॉन्गर को कह सकते हो कि चैलेंज करते हुए भी हमें नजर आता है।
Number two, ghost panther. अब घोस्ट पैंथर जिस टाइमलाइन से बिलोंग करता है उसकी स्टोरी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो। होता यही है कि एक इवेंट के दौरान गमोरा इन्फिनिटी स्टोन्स का यूज़ करती है यूनिवर्स की पॉपुलेशन को ख़त्म करने के लिए, यूनिवर्स की पॉपुलेशन को कट ऑफ करने के लिए, बट वो किसी को भी मारना नहीं चाहती थी, इसीलिए वो सभी कोई को मर्ज करके एक डिफरेंट पर्सोना में क्रिएट करने की कोशिश करती है एंड इवेंचुअली उसमें वो सक्सेसफुल होते हुए भी नजर आती है, जिसकी वजह से ही हमें black panther और घोस्ट राइडर का एक कंबाइंड अमेलगम देखने को मिला था, जहाँ बेसिकली होता यही है कि इस यूनिवर्स का जो टचाला है वो जब मरता है तो ज़ैराथोस उसे स्पिरिट ऑफ वेंजेंस ऑफर करता है, जहां इवेंचुअली वो घोस्ट राइडर का टाइटल लेता है और आगे चल के black panther भी हमें नजर आता है बनते हुए। जो चीज़ ये हमें बताती है कि इस यूनिवर्स के black panther के पास यानी कि घोस्ट पैंथर के पास बोथ घोस्ट राइडर और black panther की एबिलिटीज़ मौजूद थी, जो इसे काफ़ी ज़्यादा कूल बना देती हैं। नंबर वन, टचाला ओडिनसन। अब टचाला ओडिनसन एक काफ़ी क्रेजी अमेलगम वर्जन निकल के आता है black panther का। तो जिस यूनिवर्स से घोस्ट पैंथर बिलोंग करता है उसी यूनिवर्स के अंदर हमें और भी कैरेक्टर्स के अमेलगम देखने को मिलते हैं, जहां स्टार्क ओडिनसन भी एग्जिस्ट करता था, जो आयरन मैन और थॉर का कह सकते हो कि एक अमेलगम था। तो होता यही है कि एक पर्टिकुलर इवेंट के दौरान बेसिकली घोस्ट पैंथर और स्टार्क ओडिनसन आपस में मर्ज हो जाते हैं एंड then हमें काफ़ी क्रेजी अमेलगम देखने को मिलता है, जैसे कॉमिक्स में काफ़ी सारे लोग टचाला ओडिनसन के नाम से भी और घोस्ट हैमर के नाम से भी जानते हैं। यानी कि बेसिकली अगर देखा जाए तो टेक्निकली ये जो वर्जन था black panther का, अगर तुम इसे black panther का एक वर्जन कंसिडर करोगे तो इसके पास Thor, Iron Man, Ghost Rider और black panther इन चारों की ही एबिलिटीज़ मौजूद थी, जो चीज़ टचाला ओडिनसन को one of the most powerful version of Black Panther में से एक बना देती है। सो गाइस, ये थी वीडियो black panther के 10 कुछ ऐसे अल्टरनेट वर्जन्स के बारे में जिनके बारे में हो सकता है तुम में से काफ़ी सारे लोग नहीं जानते होंगे। अब तुम लोग नीचे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताना कि तुम लोग को इनमें से कौन सा black panther का अल्टरनेटिव वर्जन सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा, और इतना काफ़ी ज़्यादा पॉसिबल है कि इनमें से कोई हमें आगे चल के लाइव एक्शन मूवीज़ में भी देखने को मिल जाए, क्योंकि अब तो एमसीयू में हमें मल्टीवर्सल वॉर्स वगैरह देखने को मिलेंगे ही। बाकी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को अपना थम्स अप देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर कहीं से भी अगर नए आए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब भी कर लेना। मेरे Anime Channel और मेरे Instagram का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में गिवन है, तो मुझे वहाँ पर भी चेकआउट कर सकते हो। मैं मिलता हूँ तुमसे ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, stay tuned, StaY Awesome.